हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल. तो बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है, जिन लोगों के साथ साइको में प्रॉब्लम हो गई है, किसी भी तरह की अगर कोई भी प्रॉब्लम हुई है, तो रेलवे ने एक नोटिस जारी किया है, उसके साथ में एक लिंक दिया है कि आप अपना लॉगिन कीजिए, उसमें आपके साथ जो भी प्रॉब्लम आई है आप उसमें बता सकते हैं। तो सबसे पहले हम नोटिस देखते हैं कि नोटिस क्या है। ये देखिए, आज का ये RRB इलाहाबाद की हम ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और ये 15 तारीख में दो नोटिस आए हुए हैं, आप देख सकते हैं। एक है हमारा notice to candidate affected by image not visible during CBAT on 10/5/2019 और दूसरा नोटिफिकेशन है click here for the candidate to enter their details who were affected by the image not visible during. तो जब आप फोर्थ टेस्ट या फिफ्थ टेस्ट या कोई भी टेस्ट दे रहे थे और इमेज आपको विजिबल नहीं हो पाई, उसकी वजह से अगर कोई भी प्रॉब्लम आपके टेस्ट में हुई है और आप चाहते हो कि मेरा पेपर दोबारा हो, तो ये आप डिटेल ज़रूर से ज़रूर भरें। इसकी डिटेल भी दी गई है। पहले नोटिस पढ़ लेते हैं कि नोटिस में क्या-क्या बताया गया है। तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं नोटिस। ये हो रहा है डाउनलोड। अब मैं दिखा देता हूँ कि इस नोटिस में क्या आया हुआ है। ये अपना नोटिस डाउनलोड हो चुका है। अब हम देख लेते हैं कि नोटिस में क्या दिया हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा हुआ है C N zero one two thousand eighteen assistant loco pilot C B A T computer based aptitude test on 10/5/2019। तो उन्होंने बोला है, देखो मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ, नोटिस बहुत लंबा है। सबसे पहले ये देख लेते हैं, इन्होंने बोला है कि, uh, the computer based aptitude test for the shortlisted candidate. Shortlisted candidate के लिए जो कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट कराया गया था 10/5/2019 को, तो certain candidates in few of the centres have faced a technical issue of image not visible while answering the response in test 4 and 5। वो बोल रहे हैं कि 4 और 5 में जब आप लोग टेस्ट दे रहे थे, जो बैटरी नंबर 4 थी और बैटरी नंबर 5 थी, तो आप लोगों को इमेज नहीं दिख रही थी। Many of these affected candidate have given their representations of image not visible issue in the center itself. कुछ लोगों ने क्या किया है कि सेंटर पे ही बता दिया था कि इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, और कुछ लोगों ने सेंटर पे नहीं बताया है, उसके बाद उन्होंने RRB को मेल किए हैं। तो इस तरह से जब RRB ने वो चीज़ देखी है, through the candidate highlights the issue of image visible, they have not given their representations to the centre but later sent mail to the RRBs dealing the issue faced by them. उन्होंने बताया कि उन्होंने सेंटर पे नहीं बताया, उसके बाद RRB को मेल किया है। तो representations of these candidates are bring scrutiny, scrutiny कर ली गई है, वैलिडिटी, वैलिडिटी के बेस पे उन्होंने देखा है कि हाँ इस तरह की बच्चों के सामने प्रॉब्लम्स आई हैं। उसके बाद कह रहे हैं further those candidate who were affected due to the image not visible but have not furnished their representation either at their centre और ईमेल 13/5/2017 में क्लिक ऑन द लिंक।
Provided on the website RRBs and furnish relevant issue faced by them during the CBAT दस पाँच दो हज़ार उन्नीस। सीधा सा मतलब उनका कहने का इतना सा है, वो ये कह रहे हैं कि जिन लोगों ने अपनी जो आपत्ति दर्ज करा दी है, चाहे वो सेंटर पे दर्ज कराई हो या फिर आपने तेरह तारीख से पहले पहले वहाँ से आने के बाद, मतलब एग्जाम सेंटर से आने के बाद अगर दर्ज करा दी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जिन लोगों ने अभी तक नहीं कोई भी आपत्ति दर्ज नहीं कराई है तो वो लोग ज़रूर से ज़रूर नीचे अभी एक लिंक दिया जाएगा, मैं भी आपको लिंक दे दूंगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपनी आपत्ति जरूर से जरूर दर्ज कराएं। उसकी टाइम लिमिट है, मैं बता देता हूं। The facility to submit representations will be available from पाँच बजे से होगी स्टार्ट पंद्रह पाँच दो हज़ार उन्नीस, मतलब पंद्रह आज पाँच बजे से स्टार्ट है टू the बारह आवर्स ऑफ सत्रह पाँच beyond with representations in any form will not be entered. मतलब ये आपको जितनी डेट दे दी गई है पंद्रह के पाँच बजे से लेकर सत्रह के बारह बजे तक, ये आपको करना ही होगा। इसके बाद also candidates are warn against making false representation. आपको वार्न भी किया जा रहा है कि आप गलती, गलत चीज़ें ना दें, ऐसा ना हो कि आप लोगों के सामने सब कुछ अच्छा था फिर भी आप लोग गलत इन्फॉर्मेशन दें, वो सब पहचान लेगा RRB. ऐसा नहीं है कि आप लोग गलत इन्फॉर्मेशन देके दोबारा अपना साइको दे पाओगे। To RRB reserve the right to take appropriate action against such false representations. वो ये बोल रहे हैं कि अगर आप गलत इन्फॉर्मेशन देते हो तो उसके खिलाफ RRB जो है एक्शन ले सकता है, ठीक है। उसके बाद बोला जा रहा है कि also candidate may note that for the rescheduled candidate the aptitude test attend by them on दस पाँच दो हज़ार उन्नीस will be treated as recancelled. वो बोल रहे हैं कि आ, जो उनका दस पाँच, ऐसा भी हो सकता है, जरूरी नहीं है, या तो हो सकता है चार या पाँच नंबर की बैटरी ही आपको दोबारा कराई जाए, या हो सकता है कि आपका पूरा टेस्ट कैंसिल करा के आपको दोबारा से पूरा टेस्ट करा दिया जाए। उसके बाद बोल रहे हैं all the representations receive through the link will be review by RRB. जो आप रिप्रेजेंटेशन देंगे, मतलब जो आप अपनी परेशानी उन्हें बताएंगे, वो रिव्यू किया जाएगा रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा। And only those candidates who were genuinely और likely to have been affected will be rescheduled on इक्कीस पाँच दो हज़ार उन्नीस and e call letter will be available for download अट्ठारह पाँच दो हज़ार उन्नीस। वो कह रहे हैं कि पंद्रह से सत्तर तक जो भी आप आपत्ति दर्ज कराएंगे उसे RRB चेक करेगा। जिन लोगों की जेन्युइन प्रॉब्लम है, मतलब जिनके साथ एक्चुअल में ऐसा हुआ है, सिर्फ उन लोगों का ही एग्जाम इक्कीस पाँच दो हज़ार उन्नीस को होने वाला है और अट्ठारह से आप लोगों का एडमिट कार्ड निकल जाएगा। ये बोल रहे हैं आ, तीन बजे से अट्ठारह को निकाल पाएंगे। The candidates reschedule will also be advise through email as well as SMS to Download their e e call letter. सारा का सारा लेटर पढ़ दिया है, आप लोगों को पता चल गया है कि हाँ भाई क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। लास्ट में उन्होंने बोला है कि ऐसा नहीं है, अगर आप आपत्ति दर्ज कराते हैं और आपने गलत आपत्ति दर्ज कराई है तो आप लोगों का पेपर नहीं दिया जाएगा, और अगर आप लोगों की आपत्ति सही है, आपके साथ एक्चुअल में ऐसी प्रॉब्लम हुई है, तो रेलवे चेक करेगा उस चीज़ को, और चेक करने के बाद आप लोगों को मैसेज भी करेगा, मेल भी करेगा आपका एडमिट कार्ड निकालने के लिए। तो चलो फिर मैं लिंक भी दिखा देता हूँ उसमें किस तरह से आपत्ति दर्ज करानी है। तो चलो फिर लॉगिन कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं कि टॉप पे जो ये लिंक है, जो टॉप वाला लिंक है, यहीं पे आपको क्लिक करना है। इस टॉप लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ये जो लिंक है, तो देखो कुछ तर, इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। ये देखिए यहाँ पे ये इंटरफेस ओपन हो गया है। हम भी लॉगिन कर देते हैं कैंडिडेट का। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो उसके बाद कुछ इस तरह से डिटेल आएगी आपके एग्ज़ाम की कि आपका एग्ज़ाम कहाँ हुआ था, आपके एग्ज़ाम की शिफ्ट क्या थी, आपके एग्ज़ाम की डेट क्या थी, एग्ज़ाम किस कहाँ पे हुआ था। जैसे मैंने आप लोगों को पता है कि मेरे पास जिसका रोल नंबर था उसका एमआईटी में पेपर था, मैंने उसी का चेक किया है। उसके बाद सेंटर का कोड है सेवन नाइन फोर नाइन और दो बजे से इसका पेपर था। उसके बाद आ, देख लेते हैं इसमें क्या क्या डिटेल और दी गई है। ये जैसा आप देख पा रहे हैं कि पूरी की पूरी चीज़ इसमें दिखा दी गई है कि यहाँ यहाँ पेपर हुआ था। अब आपको बताना है कि select the issue face during the aptitude test. आपको बताना है कि I could not see few images in test four, क्या आपको टेस्ट फोर में इमेजेस नहीं दिख रही थी? I could not see few images in test five, क्या आपके टेस्ट फाइव में इमेजेस नहीं दिख रही थी? I could not see few images in both test four and five, या कोई अदर प्रॉब्लम है। तो आप लोग अगर कोई प्रॉब्लम इसमें से है, मान लीजिए हमने ये सेलेक्ट किया और इसके बाद हम सेलेक्ट करते हैं और brief description for the issue face during the, यहाँ पे आप लोगों को पूरा डिस्क्रिप्शन में लिख के देना है कि सर ये ये प्रॉब्लम मेरे साथ हुई है, और अगर कोई और प्रॉब्लम है तो आप अदर पे क्लिक करेंगे और अपने डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे दे देंगे। और उसके बाद I hereby certified that I was genuinely, यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपकी चीज़ें हो जाएंगी। तो पूरी पूरी उम्मीदें ये है, मैं आपको बता दूं कि जिसे फोर्थ में प्रॉब्लम आई है उसका शायद फोर्थ एग्जाम होगा, जिसके फिफ्थ में आई है उसका सिर्फ फिफ्थ होगा। तो इस तरह से मुझे लग रहा है कि जिनकी जिस टेस्ट में प्रॉब्लम आई है सिर्फ वही टेस्ट दोबारा होने वाला है, अदरवाइज और कोई टेस्ट दोबारा नहीं होगा। ठीक है, चलो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। करंट जीके की वीडियो बना दी गई है, आईपीएल पे वीडियो है, RRB जेई का एग्जाम देने से पहले जरूर से जरूर वीडियो देख लें। तो चलो फिर मैं मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।